आज के समय में आईआईटी और मेडिकल की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स में शायद ही ऐसा कोई स्टूडेंट होगा जो Akash Institute के नाम से अनजान है। आज की इस वीडियो में हम Akash Institute के फाउंडर जेसी चौधरी की सफलता की कहानी के बारे में जानेंगे। जेसी चौधरी का जन्म हरियाणा के एक छोटे से गांव सेवली में 18 नवंबर 1950 में हुआ था। जेसी चौधरी के पिता सेवली गांव में ही एक छोटी सी किराने की दुकान चलाते थे। एक छोटे से कमरे में चौधरी का पूरा परिवार रहता था और गरीबी से निकलने के लिए बड़ी मेहनत करता था। जेसी चौधरी के पास 12 साल की आयु तक पैरों में चप्पल नहीं थी और आज उनका नाम दिल्ली के बड़े बिजनेसमैन की लिस्ट में शामिल है। जेसी चौधरी का बचपन बहुत ही कठिन और गरीबी भरा था। उन्होंने गांव से ही अपनी मैट्रिक की पढ़ाई पूरी की। इसके बाद प्री यूनिवर्सिटी की पढ़ाई के लिए जीजीडीएसडी कॉलेज पलवल चले गए। हालांकि इससे पहले वो कभी भी किसी बड़े शहर नहीं गए थे, इसलिए वे बड़े शहर में रहने को लेकर उत्साहित थे और खासकर सिनेमा हॉल देखने के लिए। जेसी चौधरी ने पिलानी स्थित Birla institute of technology and science से एमएससी की। गरीबी के कारण उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करते ही हरियाणा के भिवानी स्थित वैश कॉलेज में टीचिंग प्रोफेशन में जॉब शुरू कर दी थी। कड़ी मेहनत और अपनी प्रतिभा के दम पर जल्द ही वे दिल्ली स्कूल के प्रिंसिपल भी बन गए। आप उनकी गरीबी का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि कॉलेज जाने से पहले तक उन्होंने कभी पैंट भी नहीं पहनी थी, लेकिन जेसी चौधरी ने इतनी उत्साहपूर्ण मेहनत करी कि आज उनकी कंपनी की वैल्यू सात हजार करोड़ रुपए से भी अधिक की है। इसलिए कहते हैं ना कि कठिन मेहनत और समर्पण के साथ किया हुआ काम आपको एक ना एक दिन आसमान की ऊंचाई तक पहुंचा ही देता है। हमारे आसपास ऐसे कई लोग हैं जिनके पास सब कुछ है, फिर भी वो बहाने ढूंढते रहते हैं और मेहनत से हिचकते हैं और अंत में अपने भाग्य को कोसते हुए रोते रहते हैं। जेसी चौधरी भी चाहते तो अपनी गरीबी को लेकर बैठे रहते, लेकिन उन्होंने मेहनत की और अपनी गरीबी और अभावों की कमी को अवसरों में बदल दिया, जिसका परिणाम आज हम सबके सामने है। साल उन्नीस सौ चौरासी में प्रिंसिपल की जॉब के दौरान जेसी चौधरी की किस्मत तब बदली जब उन्हें अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी जन्मदिन में छिपे अंकों के सफलता के रहस्य का पता चला। न्यूमरोलॉजी यानी अंक ज्योतिष से जेसी चौधरी का परिचय उनके जीजा ने कराया था। अंक ज्योतिष के बारे में जैसे जैसे जानते चले गए, उन्हें इस बात का एहसास होने लगा कि उनके जीवन में जो कुछ भी घट रहा है वह उनके डेट ऑफ बर्थ से मैच नहीं कर रहा है, जिसके बाद वह अपने गांव वापस गए और अपनी सही जन्मतिथि का आकलन किया। जेसी चौधरी अपनी ज्यादातर सक्सेस का श्रेय न्यूमरोलॉजी को देते हैं। यहाँ तक कि अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूट के लिए जमीन खरीदने, फीस स्ट्रक्चर की लिस्ट बनाने और अन्य बिजनेस के फैसले लेने के लिए भी न्यूमरोलॉजी का सहारा लिया। प्रिंसिपल की नौकरी से इस्तीफा देने के बाद जेसी चौधरी ने उन्नीस सौ अठासी में अपने बेटे के नाम पर Akash Institute की स्थापना की, जिसे बाद में आकाश एजुकेशनल सर्विसेज लिमिटेड के नाम से जाना गया। आपको जानकर हैरानी होगी कि शुरू में केवल बारह स्टूडेंट्स ही कोचिंग सेंटर में पढ़ने आए थे। इतनी फीकी शुरुआत करने वाले जेसी चौधरी के Akash Institute की आज आठ सौ से भी ज्यादा ब्रांचेज है, जिसमें लाखों स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं।
2019 में न्यूयॉर्क स्थित इन्वेस्टमेंट फर्म ब्लैकस्टोन में आकाश में साढ़े सैंतीस प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल कर ली और 2021 में अपनी कंपनी को एडटेक दिग्गज बायजू को करीबन 7,300 करोड़ रुपयों में बेच दी। जेसी चौधरी रियल एस्टेट में अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं और वहां से अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। इनकी कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अगर हम मेहनत करने के लिए समर्पित हैं तो हम किसी भी मुश्किल को आसानी से पार कर सकते हैं और अपने सपनों को हासिल कर सकते हैं।